कि कि अधिर तो जैसा आमने लास्ट लेक्चर में वॉर्टर के बारे में पढ़ लिया था वॉर्टर की प्रॉकर्टी मैंने आपको बता दिया था की बारे में मैंने बता दिया था आप लोगो को ओ आप start करते हैं hard and soft water ठीक है तो hard and soft water hard water and soft water hard water and soft water ठीक है अब देखो hard water and soft water इसके बारे में समझते हैं ठीक है देखो soap and detergent cannot produce leather in hard water ठीक है तो soap and detergent, soap and detergent, cannot produce, cannot produce, produce, cannot produce leather, leather in, leather in hard water hard water hard water ठीक है hard water में यह आपका leather produce नहीं करता है actually में यह क्या produce क्या कहाँ देता है it will produce it will produce precipitate it will produce it will form इसकम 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 वेड़ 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 दे शॉल्ट शॉल्ट विच इस प्रेजेंट इन हाड़ वोटर अंदर जो भी आपका शॉल्ट प्रेजेंट होगा उसकी वज़े से आफी यह आपके क्या हो जाएंगा यह आपका प्रेसिर्पीट्रेइट के अलग हो जाएगा राव सियागा प्रेसिपिटेट इस कम उइस तरीक कर परेसिपिटेट आप मांझ सकते हो भी फिलाल ठीके बच्चो काफी easy concept है ठीक है अब हम देखते हैं यहाँ पर hardness of water ठीक है hardness of water hardness of water आपके दो तरीके से create होते हैं देखते हैं यहाँ पर दो टाइब के hardness होते हैं ठीक है एक होता है आपका temporary hardness एक होता temporary hardness ठीक है एक बच्चो आपका होता है permanent hardness कुन सा permanent hardness permanent hardness एक होता है permanent hardness एक होता है आपका temporary hardness होता क्या बच्चो temporary hardness it is produced by it is produced by it is produce by चैश्य स्च क्यों को फ्रेदी बाइय कार्बोनेट भाइय कार्बोनेट ऑफ c a plus 2 & mg plus 2 मतलब mg plus 2 और c a plus 2 के वाइय कार्बोनेट के form वाइय कार्बोनेट का मतलब x co3- ठीक है इस तरीके से हमारा यहाँ पर temporary hardness form होता है ठीक है बच्चों और हमारा आप यहां पर देदे रखते हैं कि permanent hardness it is produced by it is produced by it is produced by sulphate and halide of calcium and magnesium salt calcium and magnesium salt sulphate and halide के साथ इसका presence होता है बच्चों काफी easy concept है एक दो बार करोगे तो आप लोगों को समझ में आ जाएगा तो permanent hardness क्या होता है और temporary hardness क्या होता है कि इस वज़े से generate होता ही इस पर basis question अभी नीट में आया था यही question आपका नीट में आ चुका है अभी के अभी नीट में अभी के अभी मतलब इसी साल आया था question यह ठीक है तो यह काफी easy question है अगर आप ध्यान रखोगे तो आप लोगों को easily समझ में आ जाएगा ठीक है ना अब हम स्टार्ट करते बच्चों इसमें एक और important यहां पर कि हम hardness को कैसे कैसे मतलब remove करेंगे ठीक है तो मैं कि करके बताता हूं removal technique of hardness hardness को remove करने के टेक्निक ठीक है hardness को remove करने के टेक्निक बहुत सारे method है लेकिन हम कुछ method को अच्छे सारे method को अच्छे से समझेंगे है removal technique of hardness hardness को remove करने के टेक्निक मैं आपको बता हूंगा एक ही करके सबसे पहला सबसे पहला फोर फोर टेंप्रारी हाड्नेस टेंप्रारी हाड्नेस को रिमूव करने का तरीका क्या है बच्चो टेंप्रारी हाड्नेस के अंदर क्या होगा या तो आपका कार्भॉनेट होगा कैल्शियम का या तो मेंकेशियम का यही मैंने बताया था ना कैल्शियम और मेंकेशियम परनोर प्रिजेंट होगे ओधी अब मुझे इसको हटाँने के लिए कुनको से में gonna talk कर inflam सबसे पहले हमारा था में 30 वन exagger one method one हमारा क्या बच्चो method one है हमारा by boiling by boiling अब देखो by by boiling अब boiling के थू कैसे अगर मैंने water के अंदर हमारा ये present होगा cah co3 hold twice और एक हमारा क्या हमारा present होगा mg h co3 hold twice दोनों present होगे दोनों को अगर मेने heat किया दोनों को अगर मेंने hit किया तो यह पर हमारा यहां पर हमारा क्या निकलेगा c ch co3 और साथ में यहां पर एच टू हो और सी अब देखो यहां से आपका cah co3 माय और यह आपका क्या होता है बच्छो प्रिसिपिटेट के फार्म में नीचे जम जाएगा और अपका वॉटर रहे जाएगा आप अक्सर करते हैं घर पे घर अगर आपने पानी को गरम करोगे तो कुछ ना कुछ मतलब आपका वेस्ट नीचे की और जमा हो जाएगा जो हार्ड वोर्टर होता है हार्ड वोर्टर ऑगर अगर उब गरम करोगे तो नीचे के और Kelsum bicarbonate Fin लर्के लेहर बन जाती है और उपर आपका वाटर आ जाता है इस तरीके से कर सकते हैं दूसरा यहां पर क्या है यहां पर अगर मैंने इसको गरम किया तो यहां पर हाई यहां पर एच्ट जादा फ़िटि और यहां पर यहां परसी ओट अर्म हो यह वाला slavery यह वाला कंपॉंट tamanho है यह आपका अपका यहां चल् выпуск जाता है में एम जी के समय की के स्टेफ कि इस सी ओ त्री होती है ऐंगे ूंट यह ज्यादा होती लोगा वही compound इसमें काम आएगा देशिवर मेथट फॉर्स्ट फॉर रिमोवल्ट टेक्नीक ऑस्ट टेंप्राइरी हादनेश ठीक है अब यह दोसरा मेथड देने मेथट तू method to by adding lime water लाइम वोटर लाइम वोटर लाइम वोटर यह आफिर इसको बलते हैं कहीं बैटराइब वोटर ठीक है caoh का hold twice ठीक है caoh का hold twice अगर मैंने caoh के hold twice को इसके अंदर add कर दिया तो आपको क्या बनेगा देख लेते हैं एक बार हमारे वोटर के अंदर क्या है bicarbonate मतलब यह वाली impurity है तो bicarbonate के साथ ही reaction करेगा तो caoh2 का hold twice अगर इसके साथ reaction करेगा तो caco3 बना लेगा साथ में co2 और h2o बना देगा इसी तरीके से अगर mg magnesium bicarbonate के साथ अगर यह reaction करेगा caoh का hold twice तो क्या बना देगा बच्चों यहाँ पर mgoh का hold twice और साथ में यहाँ पर caco3 और साथ में co2 और h2o अब देख सकते आप सारे के सारे इंसोलूबल है यह आपका कल attorneys से अब का इस तीनों के पर में नीचे की होने की वज़े से हमने इन दो मेथड को यूज किया ठीक है आपको समझ में आ गया होगा कि किस तरीके से हमको इन मेथड को दील करना है ठीक है अब हम देखते हैं कि यहां पर निकालने के कि से करें में पर्मानेंट के से जो समझते हैं कि सबसे पहले पर्मानेंट में एक इसको क्ष़क करने का कौन-कौन से मेथड़े उसको मैं आको बताता हूँ पर्मानेंट ठीक है अब पर्मानेंट हार्डनेस को रिमूव करने का सबसे पहला मेथड़े बच्चो बोईलिंग ओफ एने टू फर्स्ट मेथड वन लिख देता हूँ मेथड वन मेथड वन बोईलिंग वीद बोईलिंग वीद अने टू सी ओ तरी अने टू सी ओ तरी के साथ अगर मैं बोईल करूँगा तो आपका पर्मानेंट हार्डनेस आपका रिमूव हो जाएगा जैसे पर्मानेंट हार्डनेस किसकी वज़े साथा है जैसे MCl2 M can be calcium plus 2 and magnesium plus 2 इसी की वाज़े से होता होता है calcium और magnesium की chloride की वाज़े से मैंने बोला था न हैलाइड मैंने वहाँ पर लिखा है था permanent hardness में x minus मतलब हैलाइड की वाज़े से होता है तो यहाँ पर यह ही अब देखो इसकी reaction जैसे ही मैं Na2CO3 के साथ करा दूँ तो यहाँ पर क्या जाएगा NaCl और यहाँ पर क्या हो जाएगा NaCl निकल गया और साथ में क्या जाएगा MCO3 अगर मैं बात करूँ यहाँ पर कि MCO3 को अगर मैं MgCO3 अगर मैं M की जगह Mg लूँ तो भी आपका reaction हो जाएगा देखो इसकी जगह M की जगह मैं एकबर CA लेता हूँ इसी reaction को नीचे बता रहा हूँ मैं एक एक करके ध्यान से समझना बच्चो अगर मैं first reaction अगर मैं CA for CA plus 2 CA plus 2 के लिए अगर मैं लूँ तो CACl2 plus Na2CO3 आपका यहाँ पर क्या बन जाएगा CACO3 यह precipitate बन के नीचे और NACL NACL is a not NACL आपका hardness को create नहीं करता है क्या NACL आपके hardness को create करेगा नहीं करेगा तो यहाँ पर किसी भी टैप के आपके hardness create नहीं होगी बस इस चीज़ को ध्यान से समझो अगर मैं इसी तरीके से इस equation को Mg plus 2 के form में लिखूँ तो यहाँ पर MgCl2 और Na2CO3 ठीके MgCO3 ठीके और साथ में क्या बन जाएगा NACL आप देखो MgCO3 MgCO3 भी आपका insoluble होता है लेकिन कम होता है तो यह भी आपका कही ना कही अमांट में नीचे एकटा हो जाएगा NACL is not a hardness creating substance ठीके तो यह तो था by boiling with Na2CO3 ठीके MgCl2 MgCl2 इसी तरीके से permanent hardness क्रेट केवल और केवल इसकी वज़े से थोड़ी ना होता है आपका किसकी वज़े से होता है M2SO4 MSO4 MSO4 की reaction permanent hardness में तो sulfate और halide दोनों होते न यह तो मैंने हैलाइड की केस में बात कर लिया अब sulfate भी तो आपको permanent hardness में आएगा मैंने लिखा है था calcium permanent hardness is due to the sulfate and halide of calcium and magnesium तो sulfate के बारे में बात करते है sulfate की reaction अगर Na2CO3 के साथ कराएंगे तो आपको क्या बन जाएगा बच्चो MCO3 और यहां पर Na2SO4 अब देखो फिर से यहां पर क्या बन जाएगा insoluble compound बन जाएगा तो आपका hardness निकल जाएगा मतला M तो आपका निकल गया और C और SO4 है वो Na2SO4 के साथ आपका क्या होता है not a hardness creating not a hardness creating substance अब आपको एक चीज़ समझ में आ रहा है वैच्चो एक चीज़ बहुत इंपोर्टेंट बात कि hardness देखो hardness जब ही create होगा जब C A SO4 होगा M G A SO4 होगा solution में जब आपका यहां पर समझ सकते हो CA CL2 होगा या फिर M G CL2 होगा तभी आपका hardness create होगा permanent देखो यहां पर C A SO4 को convert किसम को करका जैसी यह CO3 में हड़ गया CA और magnesium तो होना ज़रूरी है calcium और magnesium होना ज़रूरी है तो इस तरीके से हम यहां पर M can be CA plus 2 and M G plus 2 बोथ ठीके समझ में आया बच्चो यह reaction I hope कि आप लोगो को समझ में आ गया होगा next समस्ते method to next समस्ते method to Calgon ठीके calcium is gone next समस्ते method to calcium is gone Calgon Calgon method ठीके तो next method method to Calgon method अब Calgon method आपका होता क्या है समझे ना Calgon actually आपका क्या होता है Calgon आपका एक तरीके compound होता है इसका नाम आज के बाद हमेशा ध्यान रखना है Na 2 वैसे में इसको सहिधा लगता है Na6P6O18 sodium hexaphosphate क्या नाम होगा इसका बच्चो sodium hexaphosphate ठीके इसका नाम होगा sodium hexaphosphate यह इसका नाम होगा अब बात को ध्यान से समझना बच्चो ठीके अब इसी reaction में Na6P6O18 अगर मैं 2 Na बाहर निकाल लूँँगा 2 Na प्लस बाहर निकाल लिया तो यहाँ पर क्या बच्चेगा Na4P6O18 अब 2 Na निकालने के वाई से यहाँ पर minus 2 charge हो रहे है यहाँ पर इतना charge अब बात को ध्यान से समझना अब क्या होगा कि अगर मैं ध्यान से समझना केलशियम सुल्फेट और मैंगनेशियम सुल्फेट और केलशियम क्लोराइड और यहाँ पर मैंगनेशियम क्लोराइड देखो ध्यान से समझना बच्चो अगर मैं S04 में से CA बाहर निकालनों अगर मैं CO2 में से CA बाहर निकालनों तो hardness हाड़नेस तो इनींग चिछारों की वज़ एसे होगा तो इसका मतलब हाड़नेस क्या हो गया खतम हो गया हमारा हाड़नेस bei क्या सूच रहा हूँ कि s, e, e, a, plus two की reaction या mg प्लस two की reaction अगर मैं इसके साथ करादू देखो यहां पर, ठीक है ओर तिन के साथ तो क्या करेगा यह जो इसकी kaateine A इसको aabsorb कर लेगा किटाइन को किया कर लेगा Twin Cathedral और जब यह इसकी कटाइन को aabsorb कर लेगा तो यहाँ पर क्या बन जाएगा CA NA4P6O18 यह फिर आपको क्या बन जाएगा MG क्यांकि इसके रफ़ तो यह इसके बन जाएगा और ये charge balance करके एक compound बना लेगा ठीक है compound बना लेगा जो कि आपका क्या हो जागा इंसोलिबल हो जाएगा और साथ में अगर यहाँ पर SO4 हुआ तो NA2SO4 निकलेगा अगर यहाँ आपका CL हुआ तो NACL निकल जाएगा ठीक है इस तरीके से हम यहाँ पर calgon method में hard desk को remove कर सकते हैं केलवन का formula क्या होता है sodium Hickzoth phosphate ठीके बच्चों this is a method second this is a method second अब next method हम पड़ते हैं जी ओलाइट मेथड नेक्स्ट मेथड हमारा कौन सा पच्छो जी ओलाइट मेथड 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 थर्ड थर्ड जो कि हमारा क्या होगा देखो पर्मानेंट में मैंने आपको दो मेथड पढ़ाए और इसमें मैं आपको चा आपको याद होने चाहिए अब देखो एक में यहां पर चेंबर बना देता हूं ठीक है यह मैंने कुछ चेंबर बना रहा हूं मैं ध्यान जे समझना ठीक है अब यहां पर ब्राइन सोलुशन ब्राइन सोलुशन क्या होता है इसके बारे में आपको बता हूं चिंता वाले कोई बात नहीं है पहले इसको समझते जाओ ठीक है यह मैंने इस तरीके से बना लिया क्या carry करने का तरीक most और हाँ करें का कुछ वो कंसेप्ट नहीं है ठीक है यहां से रगkovटर करों यहां से मैं हाट वाटर को पास करोंगा और यहां पर चाल फरों में होगा मत जाकर में होगा बच्चों यहां पर यह फैंट चार चार तरीके के इसमें चार आपके दो छे बेड होगे एक तो हूगा आपका यहां पर जीओलाइट भीड ठीक है एक होगा बच्चो यहां पर आपका ग्रेवल्स ठीक है एक मठापक यहां पर जरेयर्यस और यहां से में देखो हाड़ वाटर पास के इन दोनों से पास होते हुए यहां से क्या डिकलेगा बच्छों हमारा soft water क्या लेगा यहां से हमारा soft water बास तरी के को समझ वह ठीक है actually में जो अपका होता क्या है बात को समझना घो लैटmes इस good luck अंपिए आटकि इसौर 10 एलिमिनियुमसींदद लर्ड़ शोडी और ऋकर लोगतारीं इसका नाम होता है नाम आपको ध्यान रखना अबिसे ही देखो कैसे होता है Silicate आपका SiO4- SiO4- Aluminium के उपर प्लस 3 और Sodium के उपर प्लस 1 Total कितने चार्ज होगा के Catan के? 4 और यहाँ पर चार्ज इसलिए इस तरीके से formula बन गया और इसको हम in short reaction में क्या लिखेंगे? Z, Z का मतलब Geolite Z का मतलब Geolite अगर मैं इसको लिखना चाहूँ तो इसको हम इसको इस तरीके से लिखेंगे और यहाँ पर इसको हम बोलेंगे Sodium Geolite N-A-Z Sodium Geolite इसका नाम के लिए क्या लिखेंगे? हम Sodium Geolite Sodium Geolite ठीक है? यह इसका नाम होगा बस थोड़ा से ध्यान से समझो Geolite आपका क्या होता है बच्चो N-A-Z N-A-Z होता है ठीक है N-A-Z होता है अब देखो यहाँ पर N-A-Z अब देखो यहाँ पर N-A-Z के साथ जैसे ही रियक्शन करेगा तो तो सॉलुशन में N-A प्लस निकल जाएगा और यह आपका C-A-Z-2 और C-A-Z-2 या फिर अगर आपका Magnesium होआ तो Magnesium-Z-2 बना देगा जो कि आपको इसी के अंदर रहे जाएगा Absodium और Magnesium मतलब Magnesium और Calcium आपका इसी के अंदर Geolite बेट के अंदर रहे जाएगे और नीचे आपका क्या पास हो जाएगा स्टिक साल करे ला इसका मतलब यहां पर क्या पास होगे हमारा सव्ट वोटर तो यह तो था का टेखनिग all that करे अब अब रंड्रयंशन का मतलब होता है 10 एने से औल डाइलूट सौलीशन त Àल किन पर्सेंट एने से लगा हमारा क्या होता है बच्चोяжne सोलूइशन स क्वारा ब्राइन सोलूइशन का काम क्या होता है ब्राइन सोलूइशन मतलब ब्राइनु प्राइन कें looking of working of brain solution brain solution का हमारा काम क्या होगा brain solution में NaCl है जो कि इसी geolite bed मतलब geolite bed के साथ जो आपका केल्शम और magnesium का geolite bed बनाए उसके साथ reaction करके यहां पर CA plus 2 बहार निकाल देगा mg plus 2 बहार निकाल देगा और साथ में Naz मतलब आप देख सकते हो कि यहां पर क्या होता है जैसे हाड़ वोटर आएगा तो जीओ लाइट एक टैम के बाद खराप आपका हो जाएगा जीओ लाइट एक टैम के बाद आपका आगे नहीं सौडियम जैसे ही मिल गया फिर मैं ईसको समझना की इसका रिजन क्या होता है रिजनरेशन आफ रिजनरेशन औफ जीओ लैट मतलब जीओ लैट बेड़ का फिर से रिजनरेशन कर देगा यह ठीक है इस तरीके से हम इसको जियोलाइट मिथड को समझ सकते हैं और सोफ वाटर कैसे निकलेगा उसको समझ लेना पस इसमें इंपोर्टेंट वह वाली बात यह कि आपको फॉर्मला याद होना चाहिए ठीक है वैसे आज तक जियोलाइट से कोई कोई भी एक भी कोशन नहीं पूछ है कि इससे हम इससे हम सोफ्ट वाटर नहीं इसने हम मिनरलन लिए्सवाटर कि निकाल आते मिनरल ले जिसके अंदर कुडी मिनरलाइज वोच देखो यह आपका में थर्फीमिज वाल तो में थर पूर रहता हूं समझना बात को फिर मैं रियक्शन के थ्रूँ आपको समझाऊंगा दो चेम्बर होते हैं इस तरीके से और यहां पर आपका इस तरीके से कोई कोई आपका मतलब यह होता है आपका फिर यहां से यह इस तरीके से यहां से इस तरीके से ठीक है बात के लिए रहे यहां से इस तरीके से यहां से इस तरीके सोरी बच्चो दो मिनट दो मिनट बच्चो यहां से इस तरीके से ठीक है इस तरीके से आपका कुछ होता है अब समझना मैं पूरा बन और यहां पर होता है बच्चों आपका Soft Water का Inlet Soft Water का Outlet Sorry, Soft Water का क्या होगा बच्चों यहां पर Outlet होगा ठीक है यह तो हो गया Inlet यह हो गया Outlet अब सबसे Important बात आती है कि इसके अंदर क्या होता है Strong Acid होता है Strong Acid होता है for Regeneration of Regeneration of Catainic Chamber Catainic Chamber, मतलब Catainic Chamber meille our Regenerating यह वाला Chamber क्या होता है? Catainic Chamber अब Catainic Chamber submitting होatif क्हें इसकों हटाए जाएगा? Catain Candourум स्क्राप्त्व getir एगा क्यानी क्यानाइ पर अणूरिख देशा क्यारता है उसी Catain को हम यहां हटाएंगे और शिंखते पर Onetoudistä उता है एनायनिक चेमबर में हम किसको हटाएंगे SO4 2- या फिर CL- को यहाँ पर क्या होगा strong based present होगा क्यों present होगा for regeneration of regeneration of एनायनिक चेमबर एनायनिक चेमबर को फिर से regenerate करने के लिए हमारे यहाँ पर strong based present होगा ठीके अब एक एक करके हम सारी reaction को समझते हैं रिजनेरेशन में आपको बार में बताऊंगा और पहले के टैनिक और एनाइनिक चेमबर के बारे में हम अच्छे से समझ लेते हैं ठीक है अब देखो इसके अंदर क्या होता है आर सी डबलो एच आर सी डबलो एच लेंगे हम कार्बोग्जलिक एसिड या फिर आर अब क्या होता है अब क्या होता है रियक्शन समझना ध्यान से रियक्शन काफी इंटरस्टिंग है अब क्या होगा इन क्या होगा क्या होगा देखो कि डबलो एच की रियक्शन अगर ने सी ए प्लस टू और एम जी प्लस टू के साथ च्राइब को हुत एंडर हर्ड और के क्यान थो पार्ट में अब देखो CA plus 2 CA SO 4O चाहे CA CL2O या MG SO 4O या MG CL2O इसमें से यहां पर केवल और केवल केवल कटायन बाहर निकलेगा तो यहां से केवल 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 कटायन बाहर निकला अब आप समझ सकते हो कि कि यहां पर आर यह आपका कि कौन से दो पार्ट में टोटेगा और COOO माइनस और H प्लस अब एच प्लस तो आपका ऐसा का ऐसा यह बाहर निकल जाएगा और माइनस वाला इसके साथ जूड़ जाएगा अब यहां पर एक माइनस है तो इसलिए यहां पर ट्वाइस करके CA वा कर लिया मतलब सौल्ट का फॉर्मेशन कर दिया किसका फॉर्मेशन कर दिया सौल्ट का फॉर्मेशन कर दिया अब एनायनी चेंबर में अब एनायनी चेंबर में रियक्शन कैसे होती है एनायनी चेंबर में आपकी रियक्शन कैसे होगी उस चीज़ को समझना अच्छे से अ अब यहां पर तो मुझे एनाइंस को हटाना है यहां पर मुझे किसको हटाना है बच्चो एनाइंस को हटाना है तो एनाइंस को हटाने के लिए क्या होगा कि सबसे पहले आर एनेच्टू सबसे पहले एच्टू के साथ रियक्शन करेगा एच्टू के साथ रियक्शन करेगा अब आप जानते हो कि यहाँ पर क्या बन जाएगा R NH3 प्लस यह आपका H प्लस और OH में होता है तो H प्लस आपका इसके साथ combine होगा OH बाहर निकल जाएगा R NH3 प्लस और यहाँ पर OH माइनस ठीके अब यहाँ पर प्लस पार्ट आगया और यह प्लस पार्ट अपने साथ किसको अटेच कर लेगा प्लस पार्ट अपने साथ किसको अटेच कर लेगा एनायन को अटेच कर लेगा प्लस पार्ट अपने साथ किसको अटेच कर लेगा एनायन को जैसे पर और आपका अलग हो चुका है और यह और एच प्लस मिलकर आपका वोर्टर बना देंगे पर यहां से वोर्टर बाहर निकलेगा अब आप देख सकते हो इस वाले वाटर के अंदर ना तो एने है ना सीए लेना कुछ अलग से मुझे सोडियम कोई सॉल्ट नहीं है तो इसी लिए हम इसको क्या बोलेंगे डी मिन्रालाइज वोटर और यह बहुत ही अच्छा कोशन बन सकता है कि डी मिन्रालाइज वोटर हम किससे निकालेंगे आयन रैजिन मेथर से तो यह तो था हमारा जटाय ग्रशन से कम होगी तो इसके लिए हमको यहां परнова तर किया तो इसके अंदर यह जमां हो गया यह वाला कंपाउंड इसके अंदर जमां हो加ना ios तो अगर मैंने इसकी reaction CA plus CA अगर मैंने इसकी reaction फिर से यहाँ पर strong acid strong acid is the source of H plus जैसे ही मैंने H plus इसको दिया जैसे ही मैंने H plus इसको दिया H plus देते ही फिर से हमारा यह किसमें convert हो गया CS3, CAAH और यहाँ से CA plus 2 तो यहाँ पर फिर से आपको क्या आगया carboxylic acid ठीके this is for what वो cationic chamber cationic chamber regeneration यह cationic chamber का regeneration के लिए अब मैं बात करता हूँ यहाँ पर ananic chamber के regeneration तो ananic chamber में क्या होगा जहाँ से समझना यहाँ पर ananic chamber में हमारा यह बना था plus और यह minus हमारा यह बना था R NH3 plus और Cl minus ठीके बात के लिए रहे सबसे पहले यह क्या होगा बताओ बच्चो सबसे पहले यह आपका दो पार्ट में टूट जाएगा जैसे ही अब देखो यहाँ पर मैंने क्या लिए strong base strong base का मतलब OH minus का source तो इसकी reaction OH minus के साथ कराएंगे तो यहाँ पर क्या बन जाएगा R NH 3 PLUS OH minus और यहाँ से CL minus आपका क्या हो जाएगा बच्चो बाहर निकल जाएगा यहाँ से मेरा CL minus बाहर निकल गया अब इसको अगर मैं हीट करूँगा इसको अगर मैं हीट करूँगा तो यहाँ से H2O बाहर निकल जाएगा और अमाइन बन जाएगा वापस से वापस से वही बन जाएगा देखो हमको देखो यहाँ पर हमको R C O O H का यह यूस था कुछ टाइम बाद यह आपका खतम हो जाएगा खराप आपका हो जाएगा इसको खराप होने से बचाने के लिए या फिर इसकी इफिशेंसी बाद आने के लिए मैं फिर से इसको बना सकता हूँ रिजनरेशन टेकनिक तो यहाँ जो ऊपर जो आपके स्ट्रॉंग एसिड इस्ट्रॉंग बेस होते इस इस और रिजनरेशन मतलग इसके अंदर जो कार्बोगजली के इसेड है और इसके अंदर जो अमाइन है उसको फिर से रिजनरेट करने के लिए ठीक है लेकिन यहाँ पर यहाँ पर शरूआत में जब मैं हर्ड वोटर से सॉल्ट वोटर में comment करता तब इसकी जवर्वत नहीं होती तब इसकी जवर्वत नहीं होती लेकिन अगर हमारे अंदर सिस्टेम अगर खराब हो जाएगा तो क्या करेंगें Regeneration training use करेंगे तो इस तरीके से हमारा यहाँ पर ION Resin Method खताम होता है ठीक है अब हम समझते है कि Hardness versus all the water को हम किस तरीके तरेंगे अकशर J它'. अक설 J ब्र उन्धिर यहां से basis नुमेरिकल आता है मतलब इंटीजर टाइप आएगा जो कि आपको चार नमबर देखे जाएगा मतलब पांच में से एक भी शिफ्ट अगर होते हैं पांच शिफ्ट होती है पांच शिफ्ट होती है और इतनी शिफ्ट होने की वज़े से आपके कही ना कहीं आपके म एक है को मैंब यह गया वाला कॉश्षिON आपके बैठने की पोवन कि यह भी हो सकता है कि आपके वह पांखल्स के व्यादेति हैu इसको थोल्ग भ्यान से सभना कैलकोलेशन ऑफ कि एकलकुलेशन ओफ हाड़नेस के हाड़नेस और वाटर के 1965 हमारे hardness of water को हम हमेशा किस से किस से किस से निकालते हैं किसे निकालते हैं को समझाता हूं को समझाता हूं के थ्रू हम जाएंगे ताकि आपको किज लिए समझ में आ ऑजा है तो है कुशन लिखते हैं लिटर अफ हाड वटर युअफ समय यहां पर वाल निटर 2 and 1 mg of mgcl2 ठीक है आपने मौल को उसर पढ़ा है तो आपको आ जाएगा mgcl2 find the total hardness in term of ccl3 find the total hardness find the total hardness total hardness hardness of water आपको water का total hardness find करना है यह आपका question है काफी easy question है अगर आप लोग देखोगे तो अब में आपको क्या बताया था in term of cac o3 इसका मतलब समझना यहां पर ppm में निकालते हैं हमेशे किसमें निकालते ppm ppm का मतलब 10s2 power 6 ठीक है 10s2 power 6 ml में निकालेंगे ठीक है 10s2 power 6 ml में solution समझते हैं एक बार आप लोगों को आ जाएगा अब देखो यहां पर दो hardness creating substance है कितने बच्चों दो है तो दोनों का अलग अलग calculation करेंगे हम सब से पहले ठीक है दोनों का अलग अलग calculation करेंगे क्योंकि दो है ना दो आपके hardness creating है तो दो देख लेते अब इसको calculation करने का सबसे simple तरीका हमेशा आप इन्हें gram equivalence method का use करोगे gram equivalence method का use करोगे ठीक है अब gram equivalence method मतलब hard water यहां पर हम क्या करेंगे हमेशा cacl2 का gram equivalence equal to cacl3 का gram equivalence ठीक है cacl2 का क्या होगा बच्चो cacl2 का gram equivalence का formula mole into n factor mole into n factor mole n को small n को हम किससे denote करते बच्चो mole से ठीक है और इसके लिए भी क्या होगा mole into n factor this is for cacl3 this is for cacl2 अब आपके मन में बात आई होगी n factor होता क्या है n factor आपका ध्यान से समझा n factor total number of cation total number of cation total number of cation multiply by charge on cation ठीक है charge on cation अब बात को इस बात को ध्यान से समझो क्या होगा जैसे अगर मैं बात करूं cacl2 cacl2 का अगर मैं break करूंगा तो cacl2 और cl2 cl- तो total number of cation कितने बच्चो एक ही है एक ही cation है और उसके पर charge कितना है दो हो गया तो इसका n factor इसी तरीके से आप cacl3 का भी निका सकते हो cacl3 का कितना होगा बच्चो जल्दी बताओ यहां पर cacl2 और यहां पर c o 3- यह हम यह वाला फर्मुला हम एनायन के लिए भी यूज कर सकते है टोटल अमर ऑफ एनायन बात एक ही है आपके टैन के लिए करो देखो कितना है और कितना है दो तो कितना आ जाएगा बच्चो यहां पर दो तो n factor हमने निकाल लिया कितना आया बच्चो दो अ गया यहली तो यहां इस के तंआते हैं इसलिए लाइं निकालते लिए हम इसके तंभरंट ले की वज़ेश इस से हम इसके तंब में निकालते हैं अब यहां पर यहां पर c a c l 2 का कितना वेट दिया है वझवायाoa मैं यंजी वञां टो एक सु पावर माईनीस ट्री ग्र ठीक है और इसका टोटलëवेट कितना होता बच्छो आगया वेट आपका यहाँ पर आपका अप्रॉक्सिमेट कितना ऐह जा या ऐगा ऩो पर योपर जाए तो पावर 3 यह आपका ग्राम इतना इसके अंदर हाडनेस क्रेट है हाडनेस हाडनेस ओफ फोटर सी लग थे तो मैंने सी अफे सी तोस्ती टर्म में निकाल दिया इकोलेंस का फार्मुला मॉल इंटू एंटू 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 इस इस इड़ कॉइट इजी मेथड मेने आपको सबसे इजी मेथड बता है अब एंटू निकालने का तरीका इसमें इसमें देख सकते हो mg cl2 mg cl2 को अगर मैं तोड़ूँगा तो mg plus 2 और cl minus तो यहां पर number of catch and चार्ण कितने एक और catch कितना है दो नो हो know तॉद भी आइउनटर इसका भी इसका बीज़ तॉद आप इसके इसका वेट बाइ हंड्रेड मतलब मोल्का फर्मॉल्ला गीवन मास अपनी मॉलकुल मास और इसका गीवन मास कितना दिया हुआ बच्चो 1 mg मतलब 10 raise to power minus 3 ठीक है गेवन मास दिया हुआ है अब इसका molecular mass कितना होता है mgcl2 का बच्चो आप लोग का molecular mass कितना होता है mgcl2 का आपका molecular mass होगा 111 मतलब 111 एक सू गयर है ठीक है अब अगर मैं इसका इसकी वज़े से इतना hardness कितने कितने volume of water में बच्चो 1 liter of water में इसकी वज़े से इतना hardness तो total hardness कितना हो गया total hardness आपका कितना हो गया total hardness one into 10 raise to power minus 3 plus 0.9 into 10 raise to power minus 3 equal to 1.9 into 10 raise to power minus 3 यह आपका total hardness आगया तोटल हार्डेस आगया अब बात यह हैंकि हार्डेस को हम कूंसे टंब में डरफान करते हैं- पीपीएम करते हैं तो इस चीज को आप समझते हैं कि देखो यहां पर समझना यह जो हमारा टोटल हाड्नेस निकला है वह कहां निकला है एक लिटर मतलब मतलब आपका 1000 ml में 1000 ml में कितना हाड्नेस है यहां पर हमको कितने निकालना है हमको 106 ml में निकालना है ठीक है तो यह अपका वर milli genre का मतलब 10x2 power 3 और 10x2 power 3 में इतना है तो 10x2 power 6 में कितना होगा 1.9 into 10H to power minus 3 divided by 10H to power 3 यहां पर क्या आजाए 10H to power 6 तो कितना आजाएगा 1.9 PPM इसको जो हम calculate करेंगे तो यह method काफी easy है देखो actually में 1 liter का मतलब आपका होता क्या है 1000 ml मतलब 10H to power 3 ml ठीक है तो 10H to power 3 ml में इतना आपका है आपको कितना ml में निकालना है 10H to power 6 तो आपको क्या बन जाएगा आपने आप PPM तो इस तरीके से हम इसको calculate कर सकते हैं आप अगर only method ध्यान रखेंगे तो method के through भी आपको किसी भी टैप के questions को deal कर सकते हैं आपको केवल और केवल method ध्यान रखोगे तो कास ही है ठीक है तो एक और question हम देख लेते है normality और molarity calculate करने वाला अब देखो normality और molarity calculate करने वाला एक और question हम देख लेते बच्चों तो यहां पर question hardness of water hardness of water is 200 ppm 200 ppm hardness DIY क्या हुआ है तो अब बात को ध्यान से समयना 200 ppm का मतलब क्या हुआ 200 ppm का मतलब क्या हुआ 10 raise to power 6 ml में आपका 200 gram of cac o3 है ठीक है इसका मतलब यह हमारा क्या हो गया solution समझना ध्यान से solution समझना ध्यान से बच्चों यह हमारा क्या हो गया बच्चों यह हमारा हो गया volume और यह हमारा हो गया total weight ठीक है अब मॉलारीटी का formula क्या होता है मॉलारीटी इक्वल टू मॉल अपॉन मॉल अपॉन मॉल अपॉन वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूशन वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूशन वह भी किसमें लीटर में तो मॉल कैसे निकालेंगे 200 given weight upon molecular weight divided by इसका ml में ml को हमको किसमें convert करना है लीटर में convert करना है यह आपका ml को मुझे किसमें convert करना है लीटर में लीटर में convert करने के लिए तो अगर मैं इससे अगर भी calculation करूंगा तो हमारा answer क्या आ जाएगा वच्चों हमारा answer आ जाएगा टू इंटु 10 X 2 पावर 35 थी इन ठीके इस चीज गया मोलारिटी और यह हो गया एन हो गया आपका एन फेक्टर अभी अभी मैंने निकालना मता है सीए सीओ थरीका कितना होता है बच्चों तो नॉर्मालिटी इक्वल टो मोलारिटी टू इंटु टैनेश टू पावर मैनेस थ्री और यहां पर टू इक्वल टू फॉर इस वाइजी विग प्वाइब कोशन अगर आप लोग एक दो बार ध्यान वेसे नहीं पर दो कोशन को जूझा झाल चैनल इस चीज़ का ध्यान अग्र नहीं आए तो नहीं आप लोग पूछ सकते हो ठीक है इसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है ठीक है देखो एक कोश्चन है वह आपके लिए होमवक है कैलकुलेट है दर हाड्नेस आफ वोटर सेंपल वोटर सेंपल विच कंटेंड which contain which contain 0.001 mol of 1 mol of MgSO4 MgSO4 dissolve per liter dissolve per liter ठीक है यह question है आपको hardness calculate करना है this is a quite easy question अगर नहीं आए तो फिर से मैं आपको calculation बताऊँगा इसका hint आप समले ना gram equivalence of MgSO4 equal to gram equivalence of CaCO3 इस तरीके से आप start up लो और इसमें कितना दियावाई volume 1 liter आपको किसमें निकाला है 10H2 power 6 ml में निकाला है बास अब इसको आप लोग डिडेल करो और इसका जो answer होगा answer इसका क्या होगा वो मैं आपको बताओंगे जब आप निकाल के बताओगे ठीके इसका answer फिर भी मैं लिख रहता हूँ 100 ppm आएगा क्या जाएगा 100 ppm मुझे 100 ppm answer चाहिए ठीके आप हम चीज़ चलते बच्चों next next topic हमारा H2O2 काफी important और काफी अच्छा topic है H2O2 H2O2 actually में होता क्या है वो सब आपको समझेंगे यहाँ पर तो देख लेए थे H2O2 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 हमारा होता क्या है H2O2 H2O2 का हम क्या बोलते है hydrogen peroxide क्या बोलते है hydrogen peroxide अब peroxide peroxide क्यों बोलते हैं क्योंकि इसमें peroxide linkage होता है तो सबसे पहला हमारे सामने जो question बनता है What is peroxide linkage What is peroxide linkage अब peroxide linkage आपका क्या होता है What is peroxide linkage यह सबसे पहला question बनता है अब इसका solution हम समझें ध्यान से मैं आपको 3-4 compound बनाता हूं आप लोग को इसका peroxide कौन सा है कौन सा नहीं है वो आपको बताना है ठीक है यहां पर मैंने बना दिया देखो अने है और देखो यहां पर oxygen की sehe identity oxygen hydrogen से ज्यादा है तो यहां पर माइनस यहां पर इस auxygen ivatविशन Plus हे टो मैनヌन जहांब फलॉरीन की ज़्यादा इस अब इस पर प्लस इस पर माइनस और इस पर प्लस ठीक है यहां अग्र हमारा प्लस चार्ज यहां पर दोनों ऑक्सिजन के उपर सुटी अपर ऑक्सिजन के माइन चार्जिन के उपर अगर हमारा माइन चार्ज होगा तो यहां पर प्लेसि क्या है यहां है तो इसलिए यह आपका पर क्यों जया कि आFC बास समझ मैं इस आपको बता दिया अ अब स्ट्रॉक्चर तो स्टॉक्चर औभ से पिलिए स्ट्रॉक्चर कि की बात करते हैं स्ट्रॉक्चर औफ Sindic structure like open book like open book open book की तरह आपका 3D structure होगा ठीक है open book कैसा एसा ही होता है open book आपका तो यहां पर क्या होगा बच्चों देखो मैं आपको बना देता हूं यहां पर आपका oxygen यहां पर आपका oxygen यह आपका hydrogen यह आपका hydrogen देखो यहां पर यह अलग प्लेन यह वाला प्लेन आपका अलग है और यह वाला प्लेन अलग है ठीक है दो प्लेन के बीच के ये वाला दोनों नंतर होता है यह वर्ण और टूंड पर 20ल प्लेन अज़ेंगे एड में इस तरफ इस तरफ तो वह चिया हुज़गे आपस में प्लेन के बीच का एंगल थीके एंगल between plane एंगल between plane plane के भीच का एंगल आपका थे वाला क्या होता है तो एप यहाँ से समयना यहाँ पर them apart di –ets Тем में हम समझते हैं हम पर कि अगर में अगर में टीटा अगर मैं यहां पर यहां पर यहां पर मैं डाइडरल एंगल की बात करूँ थीटा वन की बात करूँ थीटा वन आपका गेसियस फेज में और सॉलिड फेज में यह आपके दो फेज में होता है एक सॉलिड फेज में होता है एक आपका कौन से फेज में होता है गेस फेज में ह होता है एक आपका solid phase में होता है एक आपका gas phase में डाइड्र एंगल आपका कम होता है is compared to solid phase ठीकर और अगर मैं बात करूँ angle between angle within a plan मतब़द थीटा 2 की तो theta two आपका solid phase में ज्यादा हो जाएगा as compared to gases phase ठीकर तो simple बोल सकते ही डाइड्र एंगल आपका किसमें maximum होता है solid phase में ठीक है डाइडरल एंगल आपका solid phase में maximum होगा और ठीटा तू आपका maximum होगा गेसे फेस में कौन से फेस में बच्चो गेसे फेस में जस्ट उल्टा होता है बस आपको ध्यान रखना है तो हम थेची इस चीज को थेचे को कोशिष करो आप लोगों को समझ में आजाएगा ये अंगल जादा होगा तो ये अंगल एंगल कम होगा तो ये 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 जादा होगा ठीक है तो दाइडरल एंगल इन गेसे सीज़ या आपका 93 होता है और यह 100 के एप्रोग्स होता है specific value को याद रखनी की requirement न ही है ठीक है और बैसे आपका यहां पर अगर मैं ठीटा टी की बात करों यहां पर यहां पर अगर जर्फार यहां पर यह आपका sorry यह आपका ध्यांस अन्ला डाइऊजर एंगल आपका solid ज्याद जाधा होगा ऐस कमपेर तू सॉलिड फेस और यह आपका उल्टा हो जाएगा के सस Beverly स्वेस में आपका जादा हो जाएगा और यह इस बहुत भी देद पना लोगा एक तो डायंगल आपका गैसेस फेस में जादा होगा और इसलीड फेस में यह आपका थीटा 2 आपका थीटा 2 भी आपका solid phase में ज्यादा हो जाएगा दो मिनिट बच्चो दो मिनिट दो मिनिट वेट करना वेट करना यह आपका यहां पर gases phase में 93 यह आपका 100 ठीके और अगर मैं इसका gases phase बनाओ तो greater than 100 एंगल और इसका लेस्ट दिंगर इंगल इसका लेस्ट इसका कितना होगा यह ओगा लेस्ट इंडर टीकर और यह विर इंगल थीके बस चीज का ध्यान रखना देखो solid phase में dihydral angle जादा होगा और theta 2 आपका solid phase में आपका जादा होगा बस angle का थोड़ से ध्यान रखना angle का थोड़ से ध्यान रखना आप लोगों को बुक में भी दिया हुआ इस structure आप लोग देख सकते हो तो यहां पर समझ सकते हैं हम के dihydral angle मतलब अगर में dihydral angle की बात करो तो हमेशे कोई से फेज में जादा होगा solid phase में जादा हो जाएगा dihydral angle ठीक है लेकिन अगर में बात करो और gases phase में dihydral angle कम हो जाएगा ठीक है तो हम हम एक ही ची लाते हैं यह कुछ उल्टा सुल्टा वह यहां पर कुछ उल्टा सुल्टा बात है तो मैं आपको बता जाता हूँ सिंपल करके ठीटा वन dihydral angle अगर gases phase में यह जादा होगा तो यह कम होगा ठीक है तो इस चीज का ध्यान रखो तो हम थीटा वन की बात करते है थीटा वन आपका क्या होगा थीटा वन आपका gases phase में जादा होगा as compared to solid phase मतलब gases phase में थीटा वन जादा होगा तो यहाँ पर थीटाटु की क्या वह जाएगा अपने आप तो इस तरीके से हमको ध्यान रखना है इसको ठीक है सिंपल था तरीका मैंने आपको बता दिया एंगल यार रखने की कोई requirement नहीं है एंगल आपके 100 के around होते है तो उस चीज को थोड़ा सा आप लोग बुक से note down कर सकते हैं काफी easy और quite easy concept है बच्चो ज्यादा इतना typical concept भी नहीं है ठीक है अब हम देखते हैं बच्चो इसका preparation method preparation method of H2O2 तो preparation method of H2O2 हमारा क्या होता है समझना यहाँ पर preparation method of H2O2 preparation method of method of H2O2 H2O2 का preparation method की कैसे होगा बच्चो सबसे पहले barium peroxide barium peroxide का reaction अगर मैंने 8H2 अगर मैंने इसकी reaction H2SO4 के साथ करा दिया तो आपका क्या बनेगा BASO4 बन जाएगा और साथ में आपका H2O2 और साथ में आपका यहाँ पर 8H2O बहार निकल जाएगा ठीके अब यह तो हमारा बन गया H2O2 का सबसे पहला preparation method अब यहाँ पर समझ ले न यह कौन सा यह आपका किस टैप का है barium peroxide यह आपका क्रिश्टलाइन है यह आपका क्रिश्टलाइन है ठीक है सबसे पिला पॉइंट नोट डाल के मतलब Enhydrous Enhydrous मतलब जिसके अंदर यह नहीं हो Enhydrous का मतलब क्या था N-A-B-A-O-2 मतलब जिसके अंदर H2O molecule ना हूँ Enhydrous BAO2 Due to the formation of Formation of Protective layer Protective layer Of Of BASO4 Around the BAO2 Around BAO2 मतलब क्या होगा अगर मैंने BAO2 लिया तो यह क्या करेगा H2SO4 Reaction होगा Reaction होगा तो यहां पर 4 और उपर की और कौन सा layer Form कर देगा BASO4 BASO4 Form कर देगा So that's why So that's why Reaction will stop Reaction will be stop Reaction will be stop Reaction आपका क्या हो जाएगा बच्चो रुक जाएगा Reaction आपका क्या हो जाएगा बच्चो रुक जाएगा बात क्लियर है Reaction आपका रुक जाएगा यह चीजों को घ्यानों को सेकिंड बीए ओटू और एट एच्टू की रियक्शन अगर मैंने एच्ट्री पी ओफॉर के साथ कराई तो अभी आपको क्या बन जाएगा बीए बीए थ्री पी ओफॉर होल्ट वाइस और साथ में आपका एच्टू ओटू बन जाएगा ठीक है तो हिएच्ट्री ओफॉर हिपॉर इस प्रेश्ट्व केटलिस्ट है तैलिस्टलिस्ट गुड गुड़ रियाजेंट मतलब गुड़ रियाजेंट इस कंपेर टू एस कंपेर टू एच्टू इस ऑस अच्छा है यह क्यों यह क्या करता है ठीक है इत इस एप एस एप एस कि एंटी कैटलिस्ट एंटी कैटलिस्ट और डी कम्पोजिशन ओफ decomposition of H2O2 H2O2 के decomposition में anti-catalyst की तरह act करता है अब मैं इस line को समझाता हूँ इस line को समझाता हूँ इस line को समझना बच्चो इस line को समझना एक एक करके ध्यान से काफी easy है तो एक ही करके काफी easy है अब देखो H2O2 का decomposition कैसे होगा बच्चो H2O2 का reaction करा है तो H2O और आपका किसमें तूटेगा O2 में ठीक है H2O2 का decomposition इस तरीके से होगा जब इसका decomposition होगा तो आप लोग समझ सकते हैं बच्चों यहाँ पर कि जैसे इसको light मिल जाएती है तो यह decomposition हो इसका हो जाता है ठीक है So H2O2 Will Be Kept In Kept In Kept In Dark Dark And Waxed Line Waxed Line Bottle मतलब इसको हम किसमें किसमें रखना पर पर कड़ता है Dry और Waxed Line Bottle ठीक है Waxed Line का मतलब Surface Smooth होगा ठीक है अगर Surface थोड़ा से भी Rough Surface हुआ तो यह reaction कर जाएगा यह वाली reaction आपके explosive होती है explosive होती है यह वाली reaction आपके क्या होती है explosive होती है ठीक है तो इस वज़ासे Kept In Dark And Waxed Line Bottle For Prevention of For Prevention Prevention by Sunlight Sunlight And And Rough Surface मतलब अगर Rough Surface और इससे Prevention करने के लिए मुझे इसके अंदर रखना पर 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 ता है And Add Some Add Some Anti-catalyst Add Some Anti-catalyst Reaction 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 Progress को Rोकने वाला Reaction Progress कराने वाला Catalyst And Reaction Progress को Rोकने वाला Anti-catalyst This is a Decomposition Reaction This is a Decomposition Reaction Of H2O2 This is a Decomposition Reaction Of H2O2 And Progress को Rोकने वाला Anticatalyst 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 Hoगा To क्या होगा Anticatalyst हम किसका Use करेंगे Gliss Rain का Use करेंगे ठीक हमारा क्या करेंगा Decomposition Reaction को होने नहीं देगा तो इस चीज़ को हमेशा Mind में रखो यह आपका Explosive Reaction होता है इसको Dark and Vaxed Lines Bottle में क्यों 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 Sunlight Rough Surface से बचाने के लिए जैसे Sunlight Rough Surface मिल गया तो यह reaction कर जाएगा ठीक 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 तो यह तो था पहला मेथड में आपको बताया था फॉर्मेश का दूसरा मेथड By Electrolysis of H2SO4 ठीक है अब H2SO4 का Electrolysis कराएगे तो H2SO4 सबसे पहले आपकी दो पार्ट में तूटेगा H plus और HSO4 माइनस ठीक है अब क्या होगा एनोड पर एनोड पर HSO4 माइनस माइनस वाला एनोड पर जाएगा यह इसके दो मॉल और यहां से क्या हो जाएगा बच्चो H2S2O8 में बनेगा और साथ में 2 Electrolysis निकालेगा अब ध्यान से समनना बच्चो यहां पर H2SO5 और यहां पर जैसे ही में H2SO5 ठीक है अब जैसे ही में H2SO5 का reaction कराऊँगा ध्यान से समनना H2SO5 को जैसे ही में reaction कराऊँगा तो यहां पर मुझे क्या मिल जाएगा H2 H2O2 और यहां पर मुझे मिल जाएगा H2 यहां पर मुझे मिल जाएगा H2SO4 और यहां पर मेरा O2 removal होगा ठीक है O2 gas बनेगा और क्या होगा कि केथोड पर केथोड पर हमारा H plus बनेगा केथोड पर हमारा H plus होगा H plus आपका किसमें बनेगा H2 में कनवर्ट हो जाएगा और यहाँ पर दो इलेक्ट्रोन का रिमूबल यहाँ आपका H प्लिस अपका दो इलेक्ट्रोन को लेगा तो यहाँ पर H2 बना लेगा और यह आपके इसके साथ reaction करके H2O2 का formation कर लेगा इसके साथ reaction करके एंड में जो हमको H2SO4 मिलेंगे वो आपके cyclic process के लिए काम आ जाएगा तो ये एक method थोड़ा सा इसको अच्छे से समझेगा काफी easy method है काफी simple method है बच्चो एक दो बार करोगे तो आप लोगों को समझ में आ जाएगा ठीक है O2 O2 2 minus और यहां पर दो electron ठीक है इस तरीके से बन जाएगा यह ठीक है अब यहीं से जो बार बनेगा वो आपका इस तरीके से progress करता हुआ जाएगा ठीक है और यह इसके साथ reaction करके H2O2 का formation करतेगा यह इसके साथ reaction करके किसका formation करतेगा H2O2 का this is the second method second preparation method of H2O2 अब हम समझ से थर्ड preparation method तो थर्ड preparation method हमारा क्या है बच्चो ५टर प्रिपेरेशन method ठीक है यह था का हमारा क्या होना होगा क फिक्तारीं अ की मनस सब्सक्राइब हुआ n वे थाइल अ पर कटिए की अपका कुमक हुआ की एक्षिए है ये आपका ये तब या किन कराऊंगा इसकी रियक्षिन जम्ब में आपके किसके साथ कराऊंगा बच्चों यहां पर समझना जैसे ही मैं इसकी रियक्षिन और टू और एयर के साथ कराऊंगा तो यहां पर क्या होगा बच्चों यह आपका इस तरीके से convert हो जाएगा ठीक है यहाँ पर C2H5 और साथ में क्या निकलेगा H2O2 निकल जाएगा साथ में आपको क्या निकल जाएगा H2O2 ठीक है यह आपका एक cyclic reaction होता है अगर मैं nickel palladium के presence में nickel platinum या फिर palladium के presence में अगर मैं H2 डाल जूँगा तो वापस से आपका यह बच जाएगा ठीक है दिस इस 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 साइकलिक reaction method by cyclic process by cyclic process ठीक है फोर्थ method है हमारा by by na2o2 अब तो na2o2 के साथ कैसे निकलेंगे देखो na यह oxygen ठीक है यहापर मैं simple reaction लिखता हूँ nao2 ठीक है यहाँ पर o यहाँ पर na तो यह क्या हो जाएगा बच्चों हमारा इस तरीके से हम यहाँ पर इसका preparation easily कर सकते और काफी easy है बच्चों एक दो बार करेंगे तो आप लोगों को अच्छे से समझ में आने लग जाएगा ठीक है अब एच्टो-टू का यूज क्या होता बच्चों एच्टो-व्टू का यूज क्या होता है एच्टो-व्टू आपका oxidizing as well as reducing agent की तरह हम इसका use करते हैं तो समझते बात को ध्यान से तो oxidizing agent as well as reducing agent की तरह भी हम इसका use करते हैं तो देखते हैं यहाँ पर देखो H2O2 act as oxidizing agent as well as reducing agent दोनों की तरह इसका use करते हैं तो पहला हमारा क्या है समझना acidic medium में दोनों medium में होता है रिक्षन दोनों medium में यह होता है reaction ठीक है दोनों medium में acidic medium में act as a oxidizing agent oxidizing agent की तरह कैसे act करेगा बच्चों देख लेते हैं F2 को किसमें कर देगा F3 में ठीक है यह आपको कौन से कलर का होता है यह ग्रीन कलर का और यह आपको कौन से कलर का होगा F3 यल्लो ब्राउन कलर का ठीक है तो यह इसको इसमें convert करता था है जैसे अगर मैं बालू कि अगर मैं h2o2 डाल दूं तो यह इसको इसमें convert कर देगा ठीक है नेक्स्ट इसी में आपको बता था बताता हूं पुरानी जो लेड पेंटिंग होती है अगर उस पर ब्लेक कलर आता है तो वह इसको किसमें इसको ब्लेक लेड पेंटिंग के लिए यह मैं ने रियक्शनिक दिया बात क्लियर है बात क्लियर है यह हो गया h2o two के साथ h2so 4 के प्रदेंस में कर territorial कर तो क्या होगा समझना है यहां पर कि सबसे पहले सीर ओफाइफ और यहां पर इसका स्टुक्चिर की क्या होता हुआ है यह आपका कौन सा हुसा हुआ है चाहिख क्लोम में फोन तो टाए इसका स्टुक्चर आपको बताया था स्ट्टर्टचर ठीकिए सात्प में आपका k2 iso4 के टुसों आपका यहां फिरмы trafficking करता होता है जो आगे यह जीन ऑनिष्टेब邮 होता है ग्यार एस और चरीbeiइच तो और यह इसवं unpack is तो इस तरीके से यह आपका कुछ reaction दिखाता है अगर मैं बात करूँ यहाँ पर basic medium में basic medium में किस तरीके से reaction दिखाएगा basic medium में यहाँ पर आपका reaction दिखाएगा जैसे oxidizing agent की बात करूँ तो basic medium में भी आपका क्या करेगा Fe plus 2 को Fe plus 3 में convert कर देगा similarity term है कोई जड़ा में rocket sense नहीं है और MN plus और यहाँ पर बोट सकते हैं हम यहाँ पर यहाँ पर MN plus 2 को MN plus 4 में भी convert कर देगा MN plus 2 को basic medium में यह किस में convert कर देगा MN plus 4 में ठीक है तो इस तरीके से हमारा कुछ reaction है इसको हमको ध्यान अखना है किसमें किसको convert करेगा किसमें किसको convert करेगा किसमें किसको convert करेगा इसका नाम यह आपका black color का होता है तो यह आपका को जे color का होता है white color का ठीक है तो इस तरीके से हम इसका पूरा पूरा जो oxidizing और रिडिसिंग कपिरें उसके बारे में समझ सकते हैं ठीक है बच्चो अब हम समझते हैं इसके तो हैंगे bleaching reagent में समझना बच्चो अगर मैं H2O2 आपका क्या होता है H प्लस और OH2 प्लस डिडाइबेसिक करेंगा होता है अगर मैं यहां पर अगर मैं यहां पर अगर मैं oxidizing oxidant के form में अगर H2O2 को use करूंगा तो हो क्या करेगा permanent bleaching करेगा ठीक है लेकिन अगर मैं reductant की तरह अगर मैं H2O2 को use करूंगा तो वह आपका temporary temporary bleaching करेगा बात क्लियर है temporary bleaching करेगा तो इस चीज़ का ध्यान रखना bleaching action में हम हमेशा H2O2 as a oxidant लेते हैं H2O2 as a हम क्या लेते हैं oxidant ठीक है oxidant के use में तो वह bleaching action मतलब color compound को colorless करने के कांग आएगा तो as a bleaching action of wool and silk दोनों का ठीक है second second आप जानते होंगे is antiseptic is antiseptic antiseptic under the name of under the name of पाइरो अंडर दा नेम ओफ अंडर दा नेम ओफ पर हाइड्रल पर हाइड्रल पर हाइड्रल मतलब आपको वांड्स होते हैं वांड्स पर सबसे पहले किस से साफ करते हैं एच्टो उटू से थर्ड आपको क्या होगा थर्ड आपका इसका यूज़़ोगा बच्चो जो ईली यहीम होगा for ब्लेक्दे को हटाने के काम आएगा थीक है और इसका फोर्त जो यूज़ होगा वो का마फी अच्छा यूज़ है is a propellant is propellant propellant is a propellant in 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 terpidos in terpidos terpidos का मतलब क्या होगा terpidos का मतलब यह होता है underwater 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 में underwater missile के लिए is a propellant की तरह वर्क रोकेट में आपका किसकी तरह यूज़ करेगा terpidos की तरह तो यह आपका कुछ इसके यूज़े आप इसको अच्छे से समझ रहे काफी सिंकल है और काफी इजी है फिर हम आगे की और डिसकस करेंगे हां और साथ में इसका जो strength वाला पॉइंट है strength of H2O2 strength of H2O2 यह आपको physical chemistry में पढ़ाया जाएगा तो इसको वहां अच्छे से समझेगा ठीक है वहीं से अच्छे से समझेगा फिजिकल chemistry में आपको strength of H2O2 को पढ़ाया जाएगा I hope so कि आपको आज कब पूरा lecture समझ में आया होगा so thanks for watching this इसी तरीके से हमारा यहां पर hydrogen and its compounds खतम होता है बच्चो thank you